वीडियो देखने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबाइए। ओम श्री परमात्मने नमः। श्रीमद् भागवत गीता 9va adhyay Ka mahatma। Shri Narayan ji बोले, हे लक्ष्मी, दक्षिण देश में एक सुशर्मा नाम का शूद्र राजा रहता था। वह बड़ा पापी, मांस मदिरा आहारी था। वह जुआ खेलता, चोरी करता और पर स्त्री के साथ रमण करता था। एक दिन मदिरा पान से उसकी देह छूटी। वह मरकर प्रेत हुआ। वह एक बड़े वृक्ष पर रहने लगा। एक ब्राह्मण भी उसी नगर में रहता था। दिन को भिक्षा मांगकर स्त्री को लाकर देवे। उसकी स्त्री बड़ी कलहीन थी। समय पाकर उन दोनों ने प्राण त्यागे। वे भी दोनों मरकर प्रेत हुए। वह भी उसी वृक्ष के तले आ रहे जहाँ प्रेत रहता था। वहाँ रहते रहते कुछ काल व्यतीत हुआ। एक दिन उसकी स्त्री पिशाचिनी ने कहा, हे पुरुष निशाच, हे पुरुष पिशाच, तुझको कुछ पिछले जन्म की खबर है? तब पिशाच ने कहा कि खबर है, मैं पिछले जन्म में ब्राह्मण था। तब पिशाचिनी ने कहा, तूने पिछले जन्म में क्या साधन किया था जिससे तुझको पिछले जन्म की खबर है? तब उसने कहा, मैंने पिछले जन्म में एक ब्राह्मण से आध्यात्म कर्म सुना था। तब फिर पिशाचिनी ने कहा, तूने और कौन साधन किया था और वह ब्राह्मण कौन था और वह आध्यात्म कर्म क्या है जिसके सुनने से तुझे पिछले जन्म की खबर है? पिशाच ने कहा, मैंने और कोई पुण्य नहीं किया है, गीता जी का श्लोक श्रवण किया है। उसका प्र, उसका प्रयोजन यह है। एक समय अर्जुन ने श्री कृष्ण से तीन बातें पूछी जो गीता जी के नवम अध्याय में लिखी हैं। वह तीन बातें पिशाचिनी ने पिशाच से श्रवण किया। इन तीनों बातों को सुनते ही एक और प्रेत वृक्ष से निकला। उसने कहा, अरे पिशाचिनी, वह तीन बात फिर कहो जो अभी कह रही थी। पिशाचिनी ने कहा, तू कौन है? मैं तुझे नहीं सुनाती, मैं अपने भर्ता से पूछती हूँ। वह कर्म कौन था जिससे पिछले जन्म की खबर है? उन बातों के सुनते ही तीनों की प्रेत देह तत्काल छूट गई। देव देह पाई, स्वर्ग से विमान आए, उन पर चढ़कर वैकुंठ को प्राप्त हुए। श्री नारायण जी ने कहा, हे लक्ष्मी, यह नवम अध्याय का महात्म्य है। श्री कृष्ण समर्पणमस्तु।